वाईगुर जी का खालसा वाईगुर जी की फते स्टेपिंग स्टोन पंजाबी रीडर पांजवेच तोड़ा सारे अंदा स्वागत है मैं अर्शंदत पालकॉर आज तोड़ेले पाठ नमबर 18 लेके हाजर हां चलो चलिए नमा पाठ सिखिए साड़ा आज दा पाठ है कड़ा प्रशाद दा इतिहास इतिहास की होंदा बचो इतिहास हंदी हिस्ट्री राइट कड़ा प्रशाद दा इतिहास की है कदो कड़ा प्रशाद शिरू होया राइट So किस तरह शिरू होया है आपा आज सिखांगे हमेशा दी तरह आज असी पहला ओखे शब्दां दे अर्थ सिखांगे ता जो पाठ तो आन्नो सिखना सौखा हो जावे, समझना सौखा हो जावे, ठीक है जी? पहला शब्द है परशाद, परशाद, English which we see परशाद कहने है, कृपा या किरपा, blessing, grace, मिश्री, rock candy, या rock sugar, वंडे अजंदा, is distributed, तरमस्थान, religious place, सिख्या, teaching, देग, is steel walk, सो बच्चे तुसी कड़ा प्रशाद वास्ते वी देग शब्द सुनया होएगा, सो असी कड़ा प्रशाद वी देग केंदेया, ते देग एक पांदा भी हुंदा है वा दाजा पांदा, हैना, सो steel book, जिडा तुसी जरूर पिक्चर्स देविच देख्या होंगे वा स्वाद, एट्सेटरा, स्मापति, completion, स्मापत हो नुँ असी एंड वी केंदेया, पर मोस्ली जदो असी पार्ति गल कर देया, असी संपूरन ता केंदेया, जा संपूरन केंदेया, ते उथे स्मापति नुँ as completion वर्थ देया, ठीक है, संपूरन is complete, क्योंके? because, इतिहास, history, दात, blessing, जां, gift, वर्ताया, distributed, मर्यादा, tradition, मौका, it's time, event, or sometime we use it chance, right, also, पर्शाद, इतिहास, वक वक तर्मा विच बहुत चीजां जिमें बूंदी, काले छोले, पतासे, गोड, पंजीरी, मेवे, मिश्री, आदनों प्रशाद लेई वंडिया जान्दा है, पर सिखी विच कड़ा प्रशादा प्रशाद ही परवान है, दुनिया विच बहुत लोग कड़ा खान्दे हन, कई इसनों हलवा भी कहन्दे हन, पर गुर्द्वारे विच एही कड़ा गुर्बानी पढ़ के त्यार हुन्दा है, अते गुरुदी असीस लेके परशाद बन जान्दा है, जिडियां गल्ला असी अथे जड़े चीजां दे नाम ले, और तो आप तुसी देख साकते हुन्दी, जिन्नों बदाना भी कहा दिनने असी, काले छोले, एहन पतासे, गुड, पंजीरी, मेवे, मिश्री, एस सारियां चीजां तुसी अपने पंजाबी करावेच, अपने सिख करावेच देखिया होन गियां, ठीक है, सुझे नहीं देखिया ते तुसी अपने माता जीनों जा कारविच किसे होर मेंबर नों पुच सक कडा परशाद सिखाले गुरु दी दात है, दात सिख किया सिखा, के दात हुन दिया, ब्लेसिंग, जां गिफ्ट हुन दा, राइट, परशाद दा मतलब है, असीस जां कृपा, गुर परशाद दा मतलब है, गुरु दी असीस जां कृपा, जां गुरु दी किरपा, कडा प पर शाद दी मृयादा सिरी गुरु नानेक देव जी ने शुरू किती ओ हर दिवान तो बाद कड़ा परशाद देग वरतान दे इस सब नो चंगा लगदा क्योंके कोई वी गुरु जी आई झाला साड़े दस गुरु सहबांदे समेवी हर दिवान दी समापती तो बाद कड़ा परशाद वरता है जानदा सी इस तरह कड़ा परशाद सिखी दा एक जरूरी हिस्सा बन गया सो तो आनो कड़ा परशाद वारे जरूर पता हुएगा बच्चेओ क्योंकि तुसी एतवार नो खालसा स्कूल जदो जानदेओ गुर्द्वारा सहब जानदेओ उथे मत्था टेक देओ या अंगों पिछों विड जदो तुसी गुर्द्वारा सहब जानदेओ ता उथे कि याने दो-दो गफे भी लेंदेने कई बच्चे, वह डेवी कई वरी प्रशाद, दूसरी वरी भी लेंदेने, होन वी गुरु कार विच आये हर इंसान नुकडा प्रशाद मिलता है, जिस कारण कोई वी गुरु का अरजां गुर्द्वारे विचों खाली हत नहीं जान्दा, सब नु एक ही बाटे विचों प्रशाद वरताया जान्दा है, इस नाल उचेनी में, गरीब अमीर, तरम अते जैंडर दे, पेद पाव, मिट जान्दी हैं, कड़ा प्रशाद दी रीतों सानु सिख्या मिल दी है, कि असी सब बराबर हाँ, तो उसी देख्या होएगा, राइट, कुर्द्वारा साहद देविच, जदो प्रशाद वरताया जान्दा है, कोई भी संगत विच बैठा होए, पामे ओ देशता, प्रेजिडेंट ही क्यों ना होए, ओ हरक नो प्रशाद बराबर प्यार अते सुथकार देना अलवरताया जान्दा है, सारी संगत बराबर प्रशाद दी हाकदार हों दी है, ठीक है, साबनों को तरीक ना प्रशाद मलता है, इस तो सारनों बहुत सोनी वड़ी सिख्या मल दी है, कि ऐसी सारे बराबर हां सिख तरम देविच एक्वैलिटी थे बहुत जोर दिता जान्दा है, ते इस से नो मन्या जान्दा है, कि ऐसी सारे एकुल हां, बराबर हां. कोई वी सिख प्रोग्राम जास मागम कड़ा प्रशाद तो बिना संपूरन नहीं हो सकदा, उस मागम पावे सुखदा होवे, जा दुखदा, कड़ा प्रशाद जरूर वरताया जान्दा है, इस नाल सिखा नू एवी सिख हा मिल दी है, कि पावेद दुखदा मुक्ठा होवे, जा खुशी दा, वाई गुरु दा पाना कवेदा है, ठीक है, ए जो शाबद है कि रिपीट हो गयने, सो तुसी यानर एग्नोर कार सक्देओ, तुसी देख्या होएगा जदो खुशी होंदी किसी दा जनम दिन होवे, ज़ा साथे गुरु सहब दा प्रकाश पुरुव होवे, ता असी खुशिया मना देया, ते असी व्या होंदी ने जदो हना, ओदो भी असी पाठ कर देया, ते सान परशाद मिलदा, ते जे कार्च रहाँ करें किसे दी डथ हो जान दी है ओनना दी वास्ति जिड़ पाथ किता जंदार्दास किती जंदी उस्तो बाद वी जड़ा गुरु सहिब जी दा कड़ा प्रशाद जी दा सारी संगर देविच वर्त दा है ते ए सानु दासता है कि गुरु दा पाना एकको जया मननना चाहिदा है although it's very difficult for everyone but that's what guru ji दी सिख्या सा देवासते ठीक है so follow-up activity असी हर पाट तो बाद एकर देयां find all the vocabulary words in this essay and circle them so these are the vocabulary words you go through the lesson read the lesson again and where you see the word you can circle that and if you fail there is some other words which are difficult for you please circle them in a different color so you can ask your teacher के मैननो एस शबद दा अर्थ नहीं पता तो ओता जरूर मदद करेंगे ठीक है बच्यों so तुसी इस तरा करके हूर शबद वी विच्चों सिख सक देओ जड़ तो आनू difficult लगन सुम वार करदा काम सर्कल दा correct answers to these questions so एत अड़कोल मल्टीपल चोईस कोस्चों हुंदे हैं you have three options तुसी हर पार्थ विच तक्रीबन कर देओ वाख वाख तर्मा विच की खान वालियां चीजां परशाद ली वर्ताईयां जांदिया हैं ठीक है अड़कोल हान पतासे आंब काले शोले गुरपरशाद पंजीरी केले बुंदी काले चोले संत्रे गोड़ हल्वा मेवे मिश्री बुंदी काले चोले पतासे पंजीरी मेवे मिश्री तो इदे विच्छो काफी जडे आंब वी, संत्रे वी, कई वरी मंदर दे विच्छ दे परशाद मिलदा है, साडे जडे हिंदू फ्रेंड्स है गया, ओ जडे परशाद दे केले, आंब, संत्रे, कुछ ऐसरा दे फाल वी, उथे मिलदे साडे गुर्द्वारस है विच मिलदा है, ते बाहर लंगर दे विचा के सारियां चीजां कोई वी चीज सानौ वर्ताई जान दिया है, ठीक है, सो तुसी एदे चो अंसर सही लबना, according to this lesson, तुसी लब सक दियो, अंसर, and you can circle that, कड़ा परशाद किथे वरताया जान दा है, सारे तर्मस्थान विच, गुर्द्वारे आते चर्च विच, गुर्द्वारे विच, ठीक है, सो मैं अल्मस्ट अंसर दे चुक ही एदा, पर तुसी पाढ़ पाढ़ के, ऐसे तौनू पता ही होएगा, फिर भी तुसी ग कड़ा परशाद के उनकी सिख्या मिल दी है, रीत is tradition, मर्याद है, सो असी सब सिख्खा असी सब चंगे हां, असी सब बढ़र हां, कड़ा परशादी, गुर्द्वारे एदा है, सब विच एको जावर्ता है, कड़ा परशाद, वो तो सानू की सिख्या मिल दी है, यह वी प्रशाद की मतलब है what is the meaning of word प्रशाद and next one is गुर परशाद शवन्दा की मतलब है ठीक है so परशाद ते गुर परशाद की फरक है भी तो नुप बदा लाग जेगा परशादधी मर्यादा तो सानु की सिख्या मिल दी है तुसी बेला में कार चुक्यो ते तुसी तानु पता है तुसी एते आंसर लिखोगे हुदा, तुसी आंसर जड़े complete sentences विच पूरे वाक्यां विच आंसर करना हुदा है, प्रशाद दी मर्जादा किस गुरू साहब ने शुरू किती, यह भी बहुत सौखा question है, और तनु सारे नु पता होना चाहिए, ठीक है, तुसी एते आंसर लि words हुदे ने, इदर होना दी, definition हुदे है in English, you have to match that, you have been doing this, so शुरू तुसी ए कर रहे हो, तु तानु पता है किस्रा activity है, वाली किस्रा करनी है, so वीरवार कर्दा काम, set the timer, read this essay, how many minutes did it take, so this is again, असी हार lesson वास्ते कर देया, कोई कफता होवे, जा कोई ऐसे होवे, तुसी timer set कर देयो, तुसी पढ़ देयो, तुसी फिर देख देयो, कि एक minute देयो, तुसी किने शब्द पढ़े, या के पूरा लेसन पढ़ लही, तु अनु किना टाइम लगया, तु एदेनाल तु अनु बहुत सोनी सेद मिल दिया, कि तुसी पहला तु बैटर पढ़ सक देयो, पहला तु तुसी correct पढ़ सक देयो, ठीक पढ़ सक देयो, तु अडिजडी fluency है किया, तु एकुरेसी है किया, तु अडिजडी reading दी ओ, तु नु इस तो पता लग दिया, तु प्लीज तुसी हर लेसन लिए करो, ताँ तु अडिज़ रिकॉर्ड होए कि मैं पहला किस तरा पढ अडिए आज पढ़ दी हां, जाँ पढ़ दा हां, बैटर होया हां अगे नालो, जान नहीं बैटर होया तु सी होड मेनत करो, ठीक है? So, आज एना की कहके मैं लेसन बंद कर दी हां, तो सारे अंदा बोट बोट अन्वाद, बोट बोट थैंक्स तुसी इसे तरह सिख्देरो, ते होनसी फटे बलांदे हां, वाइगुर्जी का खालसा, वाइगुर्जी की फटे!